हेलो एवरीवन, मेरा नाम है एरिक और आप देख रहे हैं Erina Film Institute का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम एक ऐसी टेक्निक की बात करेंगे जिससे आप बहुत सारी transition को क्रिएट कर सकते हैं और बहुत क्रिएटिव चीज़ें कर सकते हैं इससे। ओके, आपने नोटिस किया ये transition को? अब काफ़ी लोगों को पता चल गया होगा ये क्या है बेसिकली, इसको रोटोस्कोपिंग बोलते हैं। बट जिनको नहीं पता फिर उनके लिए कंटिन्यू करते हैं वीडियो, बाकी जिनको पता है वो भी वीडियो को देख सकते हैं, शायद कुछ ना कुछ उनको सीखने को मिल जाए। अब आप नोटिस करो पहले तो कि जो टेक्स्ट है वो सब्जेक्ट के बैक पे है। अगर मुझे ये फोटो में ये सेम प्रोसेस को करना हो तो हम कैसे करेंगे, पहले ये समझो। नॉर्मल आपके पास इमेज है ना, आप सबसे पहले काम क्या करोगे, सबसे पहले आप करोगे इस सब्जेक्ट को कट। ये पूरा सब्जेक्ट मैं रफ करके दिखा रहा हूं आपको, ये सब्जेक्ट को आप करोगे कट, उसके बाद इसकी डुप्लीकेट लेयर करोगे लाइक that, जैसे मैंने आपको ऊपर करके दिखाई। फिर ओरिजिनल बैकग्राउंड नीचे आएगा और सेंटर में आप टेक्स्ट लगाओगे। तो इस टेक्निक से आप सब्जेक्ट के पीछे टेक्स्ट ऐड कर सकते हो। बट वीडियो में क्या होता है, देखिए वीडियो में जब आप प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, यहां पे एक सेटिंग आप चूज करते हैं विच इज 23, 24, 25। ये क्या होता है बेसिकली, FPS मतलब होता है फ्रेम रेट पर सेकंड। अगर आप यहां पे क्लिक करके 24 फ्रेम रेट चूज करते हैं, इसका मतलब ये है कि एक सेकंड में 24 फोटो हैं, वो 24 फोटो मिलके आपकी वीडियो बनती है। तो आपको हर फोटो का बैकग्राउंड कट करना होगा। काफी लोग हम में से इसको मास्किंग बोलते हैं, बट एक्चुअली में इस टेक्निक का नाम है रोटोस्कोपिंग। हम रोटोस्कोपिंग की मदद से क्या करते हैं, हर फ्रेम में सब्जेक्ट को कट करते हैं और हर फ्रेम में हमें ये काम करना पड़ता है। इस प्रोसेस को हम रोटोस्कोपिंग बोलते हैं। प्रैक्टिकली हम जानते हैं ये कैसे करना है। अभी सबसे पहले आपको डुप्लीकेट लेयर करनी है इसकी। किसी भी सॉफ्टवेयर में आप काम कर रहे हो, चाहे वो प्रीमियर है, एफसीपी है, कोई भी सॉफ्टवेयर है, हर सॉफ्टवेयर में मास्किंग टूल्स होते हैं। अभी हम Final Cut Pro की बात कर रहे हैं, तो I will show you in Final Cut Pro. Effects browser को आप ऑन करो, यहां पे आप टाइप करो draw mask. It's like a pen tool. जैसे फोटोशॉप में आप पेन टूल की मदद से सब्जेक्ट को कट करते हैं, ऐसे ही यहां पे इन्होंने इफेक्ट दिया हुआ है जिसको ड्रैग करने से पेन टूल एनेबल हो जाता है। सो हम कोई भी सब्जेक्ट को कट कर सकते हैं। आपको इस प्लगइन को ड्रैग करना है टॉप वाली लेयर के ऊपर और आपको आ जाना है फर्स्ट फ्रेम के ऊपर। साउंड मैं ऑफ कर देता हूँ एक बार के लिए। जैसे ही आप स्क्रीन पे जाओगे आप नोटिस करो पेन टूल का साइन आ गया और मुझे यहाँ पे पॉइंट लगाना है, रैंडम पॉइंट्स लगाने हैं, क्लिक एंड ड्रैग। जैसे फोटोशॉप में आप पेन टूल का यूज़ करते हैं वैसे ही यहाँ पे यूज़ होगा। अगर जूम करने की ज़रूरत हो तो क्लिक करो यहाँ पे और इसको जितना मर्जी जूम करो और यहाँ से आप पोजीशन को चेंज कर सकते हो। अभी मैं रफली मास्क क्रिएट कर रहा हूँ, आप जितना इसके ऊपर टाइम लगाओगे उतनी सिलेक्शन अच्छी होगी, उतना रिजल्ट अच्छा आएगा। बट मैं रफली मास्क क्रिएट कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो में इतना टाइम लगा नहीं सकते। अब इसकी मुझे कोई परवाह नहीं है सिलेक्शन की, क्योंकि मेरा जो मेन टेक्स्ट आना है ना वो ऊपर आना है, तो यहाँ इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो मैं सिंपली इसको राउंड करके क्लोज कर देता हूँ सिलेक्शन को। अभी आपको हर फ्रेम के ऊपर काम करना होगा। यहाँ पे इंस्पेक्टेड टैब के ऊपर आप क्लिक करो, ड्रॉ मास्क में ट्रांसफॉर्म ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको क्लिक करके इन सारे की फ्रेम्स को इनेबल कर देना है, इंक्लूडिंग कंट्रोल पॉइंट्स, ताकि जो पॉइंट्स हैं वो की फ्रेम उसके ऊपर लग जाए, वो रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाए हर फ्रेम के ऊपर। लेट्स डू इट. मुझे फ्रेम बाय फ्रेम आगे करना है एंड मैं इसको चेंज करता रहूँगा, सेंटर में क्लिक करके या पॉइंट टू पॉइंट जैसे मुझे ज़रूरत होगी। नेक्स्ट फ्रेम पे चलते हैं। ये देखो मुझे पॉइंट्स को चेंज करना होगा लाइक that, हर पॉइंट की मुझे सेटिंग करनी होगी। यहाँ पे अब कुछ पॉइंट्स में प्रॉब्लम है तो आप सेलेक्ट करो उन पॉइंट्स को ड्रैग करके और सिंपली उन पॉइंट्स को चेंज कर दो जिसमें आपको प्रॉब्लम लग रही है। सो ये आपको फ्रेम बाय फ्रेम करना होगा जिससे आपका सब्जेक्ट वीडियो में से कट हो जाएगा। इसी प्रोसेस को बोलते हैं रोटोस्कोपिंग। एंड ये डन होने के बाद आप नीचे वाली लेयर को ऑफ कर दो और चेक करो लाइक that. ये देखो कट हो चुका है आपका सब्जेक्ट वीडियो में से। आपको इसको सिंपली फेदर करना है ताकि इसकी एजेस जो हैं वो सॉफ्ट हो जाए। So I can just click, increase the feather and increase fall off.
सो बेसिकली सिलेक्शन एजेस पे आपको कैसे चाहिए वो सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करता है, आप इसके साथ प्ले अराउंड कर सकते हैं। अभी आपको टाइटल सेंटर में ऐड करना है इन दोनों लेयर के बीच में, और आप पीएनजी टाइटल्स फोटोशॉप में जैसे बनाते हो वो भी आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे जो हर सॉफ्टवेयर में टाइटल्स होते हैं आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, टाइटल्स में जाएंगे, यहाँ पे एक टैब है फाइनल कट प्रो में बिल्ट इन एंड आउट। ये बाय डिफ़ॉल्ट, अ, टेक्स्ट है जो फाइनल कट प्रो में होते हैं, उसी का हम यूज़ कर रहे हैं। एनिमेटेड भी बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, ग्लो इफेक्ट है, कस्टम टाइटल है, फेड टाइटल है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो डिफरेंट रिजल्ट के लिए, और एक्सपेरिमेंट आपको खुद से करना होगा। ये हम कस्टम के ऊपर क्लिक करते हैं, उसको ड्रैग कर लेते हैं। यहाँ पे हम टेक्स्ट चेंज कर देते हैं एंड उसके बाद फॉन्ट जो आपको चेंज करना है आप वो यूज़ कर सकते हो। हम एल्ब्रा ट्राई करते हैं, विच इज़ दिस वन। मुझे बोल्ड चाहिए, इंक्रीज करते हैं और साइज़ को इंक्रीज कर लेते हैं। वीडियो टैब में जाने के बाद इसकी पोजीशन को चेंज कर लेते हैं और हम ओरिजिनल जो नीचे लेयर है उसको ऑन कर देते हैं, और जो आपका अभी टाइटल है उसको हम ड्रैग करके सेंटर में ऐड कर लेते हैं, और ये पीछे चला गया सब्जेक्ट के पीछे। So I can change its position and मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करके इसको चेंज कर लेते हैं। सो वीडियो में से हो गया कट डाउन। जितना टाइम आप मास्किंग को दोगे उतनी मास्किंग अच्छी होगी, और ये जो इफेक्ट क्रिएट किया गया है इसी मेथड से क्रिएट किया गया है। ये देखो, इसको मास्क किया गया पूरे फ्रेम को, इसको मास्किंग करके इसके बिहाइंड पे टेक्स्ट ऐड किया गया। आपको समझ आ गया होगा ये चीज़। मैं एक आपको और भी एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पे दो करेक्टर आ रहे थे, इसको मास्क आउट किया गया है सिंपली। इसको भी मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। और आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो एनिमेटेड टाइटल से, और आप टेक्स्ट में transition ऐड करके डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। अब जॉनर के अकॉर्डिंगली और म्यूजिक के अकॉर्डिंगली transition ऐड करो जो उसके साथ बेटर सूट करे। बहुत सारी क्रिएटिव चीजें और बना सकते हो। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ।
तो ये बीट के अकॉर्डिंगली मैच हो रहा है। ये वर्जन है, पहला वर्जन है, दूसरा मैंने ब्लर वर्जन लिया है। तो आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। इस transition को कैसे बनाना है ये आपको समझ आ गया होगा। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको लेनी है video editing और color grading की एडवांस ट्रेनिंग तो वेट किस बात की है, नीचे लिखे नंबर पे कॉल करें या आज ही विजिट करें W W W dot Erina film institute dot com. मैं मिलता हूं आपको ट्रेनिंग की पहली क्लास में। धन्यवाद।